हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ आप सभी दोस्त बढ़िया होंगे और दोस्तो यदि आप इस साल कोई अपना टीवी अपग्रेड करना चाह रहे हैं 32 इंज से 43 इंज की रब मूफ करना चाह रहे हैं तो एक बार जरूर से इस मॉडल पे आप जो है नज़र दोला दिजिएगा जिसका मॉडल नंबर है सोनी का 43X8000H जी हाँ दोस्तों यह लेटेस्ट 2020 सिरीज का मॉडल है और जो है काफी अच्छे फीचर्स के साथ Android जैसे फीचर्स के साथ लोडेड है तो आईए आज की इस वीडियो में हम इस टीवी की अनबॉक्सिंग करते हैं फिजिकल ओवर्विव लेंगे और साथ इसाथ जानेंगे इस टीवी के फीचर्स के बारे में और साथ इसाथ थोड़ा साम इसमें साउंड भी टेस्ट करके देखेंगे हमारे को इसकी आवाज किस तरीके से सुनाई देती है तो चलिए दोस्तों हम इस बॉक्स को अनबॉक्स करने के लिए पहले हम देख लेते हैं इसमें जो आप देख पा रहे होंगे इसका जो मॉडल नंबर दिया है सांति सांत जो है मैनिफेक्टरिंग येर दिया हुआ है अगस्ट 2020 का इसकी जो मिलती है आपको 32,990 रुपे मिलती है वहीं ये जो है आपको ऑन साइट और ऑफ साइट कई जगाओं पर जो है तो आईए अब देर ना करते हुए इस टीवी को अन्बॉक्स करते हैं तो ये लिजे दोस्तों टीवी खोल के देखते हैं कि कैसा हमारे को मिलता है और क्या क्या इसमें बॉक्स एसेसरी हमारे को मिलेंगी एक बार फिट से मैं आपको बता दूँ कि टेबल टॉप स्टेंड इसके अंदर आता है और वाल माउंट स्टेंड जो है इंजिनियर जो भी फिट करने आएगा आएगा आपके गर में वो जो है अपने साथ ही लेकर करके आता है क्योंकि थोड़ा सा हैवी होता है इस वेसे अलग से ही वह अपने साथ कैरी करके लाता है तो यह आप देख सकत करीब इसका वजन होगा अप्रॉक्स लगबक 400 ग्राम दोने स्टेंड का वजन होगा अप्रॉक्स और यह कुछ बॉक्स दी गई है इसके अंदर जिसमें की रिमोट और जो है आपको अड़क्टर वगर रहा है और जो है हानिसिंग केबिल और साथ इसाथ जो है डो इसके साइड पैकिंग निकालने के बाद एक बार देखेंगे कि किस तरीके का यह मॉडल हमारे को दिखाई दिता है तो यह लीजिए टीगी हमने निकाल लिए बार बॉक्स से और इक बार इसको जो है अन्राप कर लेते हैं यह तो यह देखें दूस्तों काफी अच्छा ल slim है काफी पीछे से जैसा कि आप देख पारे होंगे यह देख सकते हैं आप looks में काफी slim दिया गया है top edges इसके यह bottom hands पे इसके कुछ sockets वगरे दिये गए हैं इनके बारे में भी हम बात कर लेंगी कि कौन-कौन से sockets हैं यह जिसमें कि आप normally देख पारे होंगे ARC, land, optical, audio, out और जो है आपका video इन चीज़ के sockets जो है आपको पीछे मिल जाते हैं यहां पे और इसके लावा sides मम देख लेते हैं कि side में भी कई सारे sockets में दिये गए हैं और काफी easy होता है connectivity कर पाना जब यह हमारे wall पे लगी होती है और काफी नजदीक लगती है wall पे तो आप देख पा रह return channel का भी support इस TV में देखने को मिलेगा HDMI के द्वारा यहां पर antenna का option भी मिल जाएगा RF का जैसा कि मैंने आपको यहां पर पहले बताया था video audio in दिया गया है HDMI audio in दिया गया है RS 232C का भी support दिया गया है LAN का भी option मिल जाएगा optical भी है इसके लावा headphone के लिए 3.5 mm का jack भी दिया है और यहां पर जो है आपको Dolby Vision का भी support मिल जाएगा HDMI 4 पर तो यह भी आप जो है use कर सकते हैं इसमें तो काफी अच्छी बात है कि इसमें Dolby Vision का support यहां पर दिया गया है और इसके अलावा एक बार हम देख लेते हैं इसमें जो है power socket और जो है यह bottom में आप देख सकते हैं इसम में आपको कुछ keys दी गई है power के लिए और volume up and down के लिए एक बार इसके remote पे नजए दोडा लेते हैं इस साल की सभी लगबक सीरीज में इसी तरीके का remote देखने को मिलेगा आपको Android में और काफी अच्छा है लेकिन थोड़ा सा मुझे लगता है remote थोड़ा सा लंबा है single hand operate कर करने के लिए आपको जैसे voice command अपरेट करने के लिए थोड़ा बहुत पर नीचे यूज करना पड़ेगा इसे और काफी अच्छा लग रहा है texture इसमें काफी अच्छा है सामने से भी और back side से भी देखने में काफी attractive दिख रहा है आप देख सकते हैं पास से देखिए इस तर mostly जो external adapter पर based है जिससे कि आपको benefit यह मिल जाता है कि जो है power supply आपको बाहर ही मिल जाएगी TV में in future अगर कोई दिक्कत आती है तो आप directly इसे replace कर पाएंगे और यह लीजे दोस्तों यह इसका first look काफी premium look दिखाई दे रहा है आईए बात कर लेते हैं कुछ इसके बारे में कि कि इस तरीके से इसकी video quality हमें क्या-क्या features देखने को मिलते हैं यह TV दोस्तों x wide angle के साथ आता है जिसकी वह से जो है picture side से काफी एकदम clear दिखाई देती है और साथी साथ जो है TV में backlight frame dimming का use किया गया है उसके अलाबा जो है TV में color enhancement के लिए आपको trilluminous display देखने को मिलेगी औ और live color technology का भी support इसमें दिया गया है आपको contrast enhancement की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें जो है आपको object based HDR remaster use किया गया है और साथी साथ जो है dynamic contrast enhancer का भी इसमें जो है इसमें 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 यह TV क्या है? इसमें HDR के आपको लबबक सभी format जैसे के HDR10, HLG और Dolby Vision इनका भी इसमें आपको support मिल जाएगा सांति साथ जो है picture clarity के लिए 4K X Realty Pro का इस्तमाल किया गया है और इस TV में आपको picture processor engine आता है जो कि आपको X1 4K HDR processor मिल जाता है जो कि Sony का काफी बैतरीन picture processor engine है और motion in answer की बात करूं दोस्तों तो इसमें motion flow आपको XR 200 तक मिल जाएगा जिसका की native जो है आपको 50 Hz refresh rate मिलेगा इसमें और इसके अरावा बात कर लें हम इसकी sound quality की तो sound quality के लिए दोस्तों जो है इसमें आपको base reflex speaker मिल जाते है 20 watt इसकी power output दी गई है जिसमें 10 plus 10 watt के 2 speaker जो है इसमें मिल जाएंगे आपको जो की Dolby audio को support करते हैं पुरी तरीके से साथ इसाथ Dolby Atmos का भी इसमें आपको support मिल जाएगा और DTS digital surround sound का भी जो है इसमें आपको support मिल जाता है दोस्तों और यह जो है latest android 9.0 पे work करता है और इसमें गूगल voice assistant का भी आपको support मिल जाता है और अगर इसकी मैं backlight की बात करूँ तो backlight जो है दोस्तों इसकी agility type D गई है इसमें जो है आपको साथी साथ apple airplay का भी support जो है मिल जाएगा कई लोगों का यह question रहता है कि इसमें bluetooth आता है या नहीं आता है तो दोस्तों में बता दूँ इसमें bluetooth जो है version 4.2 आता है जो कि सिर्फ आपको जो है आपके keyboard mouse और जो है remote connectivity के लिए मिलता है इसमें आपको speaker external speaker जो है connect नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों यह सब इसकी features की बात रही अगर picture quality आप देख सकते हैं बहुत ही जबर जब जब picture quality है colors की अगर बात करूं तो बहुत ही vivid colors है एकदम जो है natural looks आपको देखने को मिलेगा brightness काफी अच्छी मिल जाती है आपको हलाकि यह showroom condition में आपको look मिल रहा है जो कि मैं camera से record कर पा रहा हूँ और जो कि पूरी तरीके से मैं जो actual अपने आखों से देख रहा हूँ वो quality मुझे इसमें नहीं दिखाई दे रही है camera में अगर मैं बात करूं तो तो camera में कहीं न कहीं थोड़ा सा आपको visualization में फरक measure आ सकता है जबकि actual image जो है इसकी इससे कहीं जादा बहतर है आपको मैं दूसरे तरीके की कुछ videos दिखाता हूँ आप उसमें देख करके एक बार बहतर समझ पाएंगे तो यह देखिए दोस्तों आप देख पा रहे होंगे quality काफी अच्छी लग रही है बट lightning condition होनी की वएसे थोड़ा सा जो है camera में सही डंग से रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा उसके लिए माफी चाता हूँ और दोस्तों वीडियो को like जरूर कीजिएगा motivation मुझे बहुत मिलता है साथ इसाथ नीचे जो red color का subscriber का button दिख रहा है वहाँ पर आप subscribe जरूर कर लिजिएगा अगर आप first time इस वीडियो को देख रहे हैं तो और इसी तरीके से मेरे चैनल पे others वीडियो को देखने के लिए जो है साथ इसाथ आप bell icon दबा लिजिएगा और उसमें जो है notification को all पे करना ना भूलिएगा ताकि मेरी वीडियो की notification जो है आपको instant मिल जाए तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में बहुत सारी चीजें आपको जो है इस TV से related आपको पता चल गई होंगी और यदि उसके अलाव अभी यदि आपकी कोई query हो हैं एक बार मुझे भी आप जुरूर बताईएगा तो चलिए दोस्तों यह तो हो गई इसकी pictures की बात हम हम बात कर लेते हैं sound की तो एक बार हम sound test करके देखेंगे इस TV में कि हमारे को sound किस तरीके से मिलती है आईए सुनते हम एक बार इसकी अहा प्याएँ जाएँ तर एकार मुट्वी उस हो जढ़े हो जाएँ आईएँ घसली ली नँढ़े लाएँ इस टीवी के और भी आउडियो सेंपल टेस्ट मैंने जो है इंस्टाग्राम में डाले हैं अपने तो मेरे इंस्टाग्राम का आपको लिंक जो है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक में मिल जाएगा वहाँ पर जाकर के जरूर से आप जो है अधर सौंग्स पर जो है इस वीडियो की साउंड आप सुन सकते हैं तो उसके लिए जो है आप मेरे इंस्टाग्राम के चैनल पर फॉलो कर लिजेगा दोस्तों तो दोस्तों कैसी लगी आपको इसकी ओडियो कौलिटी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जुरूर बताईएगा और साथी साथ वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा दोस्तों इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कीजेगा बैल आइकन और जूरूर रख लिजेगा दोस्तों आप लोगों के प्य